Good morning dear students today our topic is divide तो बच्चों, सबसे पहले आपको डिवाइड का सिंबल ज़हन में रखना है। डिवाइड का सिंबल क्या है? तो ये डिवाइड का सिंबल है। क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर जैसे एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन होंगे 96 डिवाइडेड बाय थ्री तो 96 आपको इस तरीके से लिखना है और थ्री के साथ इसको डिवाइड करना है। अब पहला डिजिट हमारा नाइन है। नाइन बड़ा है तो थ्री थ्री के साथ ये आराम से क्या हो जाएगा? डिवाइड। अब थ्री का टेबल हम नाइन तक पढ़ेंगे तो पढ़ो बच्चों, शाबाश।
Three one are three, three two are six, three three are nine.
three three Jar nine.
Nine.
अब यहाँ पर हमने क्या किया, इसमें से माइनस नाइन नाइन में से नाइन निकालेंगे, कुछ अब सिक्स ऊपर से नीचे लाएँगे, ये सिक्स जो डिजिट है ये हम नीचे लाएँगे।
कुछ भी नहीं बचेगा।
अब थ्री का टेबल सिक्स तक पढ़ेंगे, three one jar three, three two jar six.
Three one are three, three three two are six.
अब सिक्स में से सिक्स निकालेंगे, कुछ नहीं, तो थर्टी टू हमारा आंसर है।
तो कुछ नहीं। आंसर है।
इसी तरह से हमारा दूसरा क्वेश्चन है fifty five divided by two.
Two
अब फिफ्टी फाइव को किससे डिवाइड करना है? टू से।
two six.
ऐसे हम इसी तरह सॉल्व करेंगे। अब फाइव जो है वो बड़ा है तो ये आराम से हो जाएगा इसके साथ डिवाइड। टू का टेबल हम पहले फाइव तक पढ़ेंगे, तो पढ़ो शाबाश, टू वन jar two, two two jar four, two three jar six, six बड़ा हो जाएगा।
Two one are two, two two are four.
ये आपको याद रखना है, या तो इससे छोट कम होना चाहिए या ये इक्वल बराबर होना चाहिए, ना ज्यादा ज्यादा नहीं होना चाहिए, या कम होना चाहिए या बराबर होना चाहिए। तो अब नीचे हम फाइव में से फोर निकालेंगे तो वन रह जाएगा, ये फाइव ऊपर से नीचे लाएँगे ये। अब टू का टेबल पढ़ेंगे आप, शाबाश, कहाँ तक? फिफ्टीन तक पढ़ेंगे, शाबाश।
तक।
टू वन jar two, two two jar
Two one are two, two two are four, two three are six, two four are eight, two five are ten, two six are twelve, two two seven are fourteen.
two seven jar fourteen, two eight के साथ सिक्सटीन हो जाएगा, लिहाजा हमें क्या करना है?
Fourteen.
फोर्टीन। अब फाइव में से फोर निकालेंगे तो वन, वन में से वन निकालेंगे कुछ नहीं, ये ट्वेंटी सेवन हमारा आंसर है।
नहीं कुछ भी नहीं। हमारा आंसर है
अब question number three, thirty nine divided by three. अब इसी तरह हम इसमें लिखेंगे तो थ्री थ्री के साथ पहले थ्री तक हम टेबल पढ़ेंगे, थ्री वन जार Three.
three.
अब इसको माइनस करेंगे तो थ्री में से थ्री निकालेंगे कुछ नहीं, अब नाइन लाएँगे नीचे, Three का टेबल हमें नाइन तक पढ़ना है, three one jar
Three. Three one are three, three three two are six, three three are nine.
three three jar nine.
Nine.
अब ये नाइन इसके नीचे हमने लगाया तो नाइन में से नाइन निकालेंगे कुछ भी नहीं, हमारा आंसर वन थर्टीन क्या हो जाएगा?
कुछ भी नहीं रहेगा।
थर्टीन।
थर्टीन।
तो इसी तरह बच्चों सबसे पहले आपको डिवाइड का सिंबल आना चाहिए और जरूरी बात यह है कि आपको टेबल आने चाहिए। टेबल मैंने आपको बहुत सारी क्लासेस भी दी हैं, वो आपको याद करने हैं।
और फिर जब आपको टेबल आ जाएंगे तो फिर आप मल्टीप्लाई और डिवाइड आराम से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो और सिंबल आपको याद रखना है। जैसे ही एग्जाम में आपको ये वाले क्वेश्चन आएंगे तो आप देखेंगे सिंबल डिवाइड का है, तो आप एकदम से डिवाइड के क्वेश्चन करेंगे। तो ये जैसे हमने यहाँ पर नाइन्टी सिक्स को थ्री के साथ, और ये याद रखना है आपको कि ये जो डिजिट है ये इससे बड़ा होगा तो इसके साथ डिवाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। फिर आपको वन डिजिट देखना है क्या है, और ये याद रखना है कि ये इससे क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, ज्यादा नहीं होना चाहिए, या तो ये बराबर होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। ठीक है, तो ये चीजें आपको जहन में रखनी है, तो ये मुश्किल नहीं है। तो बस आज के लिए इतने काफी है। वस्सलाम।